Next is helping the family. Each member of the house is responsible for making the home run smoothly. घर को स्मूथली चलाने के लिए फैमिली का हर मेंबर रिस्पॉन्सिबल होता है। ठीक है, घर को चलाना सबकी क्या होती है, रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, सबकी जिम्मेवारी होती है। ठीक है, घर को साफ रखना या घर को सही ढंग से चलाना सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, जितने भी मेंबर होते हैं घर में। As a responsible family member, underline the task that you can perform or help with at home. As a responsible family member, here some tasks are given. कुछ काम दिए हुए हैं कि आप अपने फैमिली की कैसे हेल्प कर सकते हैं, इनमें से कौन सा वर्क करके आप अपनी फैमिली की हेल्प कर सकते हो, उनको आपने क्या करना है, अंडरलाइन करना। ठीक है, इस एक्टिविटी को आप ही करोगे, I will read only. मैं आपको समझा देती हूँ, रीड करके बता देती हूँ। ओके, फिर आप ये एक्टिविटी खुद करोगे कि इनमें से कौन से कामों में आप अपनी फैमिली की, अपनी मदर की हेल्प कर सकते हो, कौन सा वर्क आप कर सकते हो। Okay, so first is folding laundry. Folding laundry means जो आपके क्लोथ्स वॉश हो गए हैं उनको फोल्ड करके रखना, उनको फोल्ड करके अलमीरा में, शेल्फ में, कबर्ड में, ठीक है, जहां भी आप रखते हो वहां पे रखना, कपड़ों को फोल्ड करके जो वॉश हो गए हैं। ओके, तो अगर आप ये वर्क कर सकते हो, अपनी फैमिली की हेल्प, अपनी मदर की हेल्प कर सकते हो इस वर्क में, तो you can underline this activity, इस this work. ठीक है, अगर आप ये कर सकते हो फोल्डिंग लॉन्ड्री, आप अपने क्लोथ्स को फोल्ड करके रख सकते हो ड्रॉअर में, ठीक है, कबर्ड में, शेल्फ के अंदर, तो आप क्या करेंगे, इसके नीचे अंडर, इसको अंडरलाइन कर देंगे, इसके नीचे एक लाइन लगा देंगे। Okay, next is arranging the book shelf. Arranging the book shelf, book shelf को अरेंज करना, अपनी बुक्स को अरेंज करके रखना।
ठीक है, आपकी बुक शेल्फ होती है जहाँ पे आप क्या करते हो, अपनी बुक्स रखते हो। ओके, तो आप क्या कर सकते हो, आफ्टर डूइंग योर होमवर्क, जब आपका होमवर्क कंप्लीट हो जाता है तो आप उस बुक शेल्फ को अरेंज करके रख सकते हो। अपनी बुक्स को कभी भी इधर उधर नहीं रखना चाहिए, हमेशा उनको अरेंज करके या बैग में या शेल्फ में हमेशा एक प्रॉपर जगह पे रखना चाहिए। ओके, तो ये टास्क तो आप अपने आप कर सकते हो, ये तो सब बच्चे कर सकते हैं। Okay, so you should do this work, आपको ये ज़रूर करना चाहिए। जब भी आप अपना होमवर्क करते हो कंप्लीट, तो उसके बाद आपको अपनी बुक्स को अरेंज करके रखना चाहिए। Okay, so you should underline this work, सभी बच्चों को करना ही अपने आप। Okay, next is dusting your room. If you can do this work, you will underline this activity. Dusting your room means आप अपने रूम की डस्टिंग कर सकते हो, अपने रूम को क्लीन कर सकते हो। ठीक है, अगर आप ये कर सकते हो, अपनी मम्मा की हेल्प इसमें कर सकते हो, तो आप क्या करोगे, इस एक्टिविटी को अंडरलाइन। सबको क्लीन रखना चाहिए ना, तो you should do it. Next is arranging the dining table. Arranging the dining table means make arrangements for breakfast, lunch and dinner. Okay, dining table को अरेंज करना ब्रेकफास्ट के लिए, लंच के लिए या डिनर के लिए। अगर आप हेल्प कर सकते हो अपनी मम्मा की इस वर्क में, तो यू शुड do underline. इसके नीचे आपको अंडरलाइन करना है, बेटा आप करवा सकते हो ये, ठीक है, खाना सर्व करवा सकते हो किचन में से लाके। ओके, प्लेट्स रख सकते हो, ग्लासेस अरेंज कर सकते हो। ठीक है, आप जितना कर सकते हो उतना आपको वर्क करना चाहिए। Next is arranging the school bag. This is must for every child. ठीक है, ये तो सब बच्चों को करना ही चाहिए। अरेंजिंग अपना स्कूल बैग खुद अरेंज करना चाहिए according to the time table. Okay, school जाने से पहले ही या रात को ही आपको क्या करना चाहिए, अपना स्कूल बैग अरेंज करके रखना चाहिए, टाइम टेबल चेक करके उसके अकॉर्डिंग ये वर्क आपको अपने आप करना चाहिए। ठीक है, इससे क्या होगा, आपके पेरेंट्स की भी हेल्प हो जाएगी और आपका भी काम हो जाएगा, है ना। So you should do this. Next is picking up the toys. ये भी आप बहुत अच्छे से कर सकते हो। डेली आप प्ले करते हो, टॉयज़ के साथ। तो आपको क्या करना है, उन टॉयज़ को आफ्टर प्लेइंग उठा के रखना है, शेल्फ में अरेंज करके रखना है, कबर्ड में अरेंज करके रखना है। आपको टॉयज़ इधर उधर फेंकने नहीं चाहिए। Okay, so every child should do this activity also. Next is dressing yourself. अपने आप को ड्रेसअप करना, अपने क्लोथ्स खुद वियर करने, अपने आप रेडी होना। ठीक है, you can do this also. आप अपने आप नहा सकते हो, रेडी हो सकते हो, अपने क्लोथ्स वियर कर सकते हो, कॉम्बिंग कर सकते हो। ओके, सो अपने आप को ड्रेसअप भी आप क्या कर सक-, कर सकते हो। Okay, next is watering the plants. You can do this activity also. आपके घर में प्लांट्स लगे हुए होंगे, गार्डन बना हुआ होगा, तो आपको क्या करना चाहिए, प्लांट्स को वाटर देना चाहिए। ठीक है, वाटरिंग द प्लांट्स, उन प्लांट्स को, सभी प्लांट्स को पानी की नीड होती है, वाटर की नीड होती है। ओके, तो आप ये वर्क भी बहुत अच्छे से कर सकते हो। Next is feeding the pet. If there is any pet at your home, you should feed that pet. अगर आपके किसी के भी घर में पेट है, बहुत सारे लोग रखते हैं ना अपने घर में पेट एनिमल्स लाइक डॉग, ठीक है, तो उनको क्या करना चाहिए, आपको फीडिंग भी करनी चाहिए, उनको खाना भी खिलाना चाहिए। Okay, so whatever you can do among these activities, you should underline that activity. Okay, now you have to do page number 8 and page number 9 in your G. K. book.